नाम तो है कर्नाटक के मुख्यमंत्री जी का रमैया, रमैया, क्या बात है, इतना सुंदर माता पिता ने नाम रखा, Ram से जुड़ा हुआ और काम Kalnemi वाला। ये लोग मोदी जी का विरोध करते करते, संघ का विरोध करते करते देश का विरोध करने लग जाते हैं, साधु संतों का विरोध करने लग जाते हैं। अरे भाई, भगवान Ram तो सबके हैं। आपने इतने दिनों तक टेंट में रखने का महापाप किया, आपने संतों को बोको हराम, आईएसआई, तालिबान से जोड़ दिया, फिर भी साधु संतों ने आपको क्षमा किया। इनको शुद्ध रूप से, शुद्ध रूप से बाबर प्रेम भगवान Ram नहीं चाहते कि आवें, क्योंकि ये राक्षस रूपी आज के रावण हैं। कि मॉरिशस सरकार ने श्री Ram जन्मभूमि भव्य दिव्य मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के लिए दो दिनों के लिए सरकारी छुट्टी अपने यहाँ के सभी सरकारी संस्थान और वहाँ के लोगों और संस्थान में किया है। गर्व की बात है, उन लोगों के मुंह पे करारा तमाचा है जो भारत में रहते हुए भी, निमंत्रण मिलते हुए भी हम नहीं आएंगे, ऐसे शब्दों का प्रयोग करने वाले आज आप देख लो।
CM Siddaramaiah के बयान पर बीजेपी नेता सीटी रवि कहते हैं उनकी पार्टी ने कहा है कि वे प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएंगे। उन्होंने बहिष्कार किया। बाबर को नहीं छोड़ सकते, Ram को नहीं पकड़ सकते हैं। ऐसा होगा, वे बाबर को छोड़ देते तो Ram को पकड़ना आसान है। अगर वे बाबर को छोड़ देते हैं तो उन्हें थोक वोट नहीं मिलेगा। Ram सबके हैं, प्राण प्रतिष्ठा को एक उत्सव की तरह मनाया जाना चाहिए। सीटी रवि।
देखिए, जिस प्रकार से सीटी रवि जी ने Siddaramaiah को बोला है, नाम तो है कर्नाटक के मुख्यमंत्री जी का रमैया, रमैया, क्या बात है, इतना सुंदर माता पिता ने नाम रखा, Ram से जुड़ा हुआ और काम कालनेमियों वाला। शुद्ध रूप से मुख्यमंत्री जी का कालनेमियों का रूप है और कुछ भी हम नहीं कह सकते, क्योंकि जिसको बाबर, बाबरी प्रेम, जिसको आक्रांताओं की चिंता और चिंतन हिंदुस्तान के बहुसंख्यक समाज के आस्था से इस प्रकार से खिलवाड़ करना, तो सीटी रवि जी ने कोई गलत नहीं कहा है कि शुरू से ही इनकी मानसिकता राजनीति का रहा है और राजनीतिक तहत शुद्ध रूप से जितना हो सकता है सनातनियों की भावना का आहत कर सकते हैं, उतना ये लोग हिंदू जनमानस की भावना को आहत करते हैं और उनके ऊपर कुठाराघात करके और मन को दुखित करते हैं, जिसके नाते हिंदू मजबूर हो जाता है इनको जवाब देने पर।
महाराज जी, केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह कहते हैं, मंदिर ट्रस्ट ने सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे को Ram मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के निमंत्रण भेजा है, लेकिन वे नहीं जा रहे हैं क्योंकि वे हिंदू विरोधी है।
देखिए, जिस प्रकार से स्वाभाविक है, सनातन विरोधी, हिंदू विरोधी होने के बावजूद भी निमंत्रण देना, हम लोग कोई कांग्रेस के विरोधी नहीं है। कांग्रेस के विरोध क्यों करेंगे? कांग्रेस का विरोध, चाहे सोनिया जी का विरोध, चाहे खड़गे जी का विरोध, चाहे कांग्रेस के ऐसे दिग्विजय सिंह नेता, शशि थरूर शशि थरूर जैसे ऐसे तमाम ऐसे नेता हैं, अधीर रंजन चौधरी, हम इनके लिए बोलते हैं, इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये लगातार ये लोग मोदी जी का विरोध करते करते, संघ का विरोध करते करते देश का विरोध करने लग जाते हैं, साधु संतों का विरोध करने लग जाते हैं। अरे भाई, भगवान Ram तो सबके हैं। आपने इतने दिनों तक टेंट में रखने का महापाप किया, आपने संतों को बोको हराम, आईएसआई, तालिबान से जोड़ दिया, फिर भी साधु संतों ने आपको क्षमा किया। आपने Ram मंदिर आदेश आने के बाद भी यह कह दिया इससे बीजेपी का लाभ होगा, अभी इसको रोक दिया जाए, अभी निर्माण कार्य न हो। गजब बात करते हो, आपको शर्म भी नहीं आती? आप इस प्रकार से बहुसंख्यक समाज के भावना के साथ खिलवाड़ करोगे, इसके नाते उन्होंने सही कहा है गिरिराज सिंह जी ने कि इनको शुद्ध रूप से, शुद्ध रूप से बाबर प्रेम भगवान Ram नहीं चाहते कि आवें, क्योंकि ये राक्षस रूपी आज की रावण है। उस समय का जो रावण था वो ठीक था कुछ हद तक। बताओ, उन्होंने जगत जननी जगदम्बा का हरण किया, लेकिन छल से हरण किया, लेकिन बल से उसको अपने तरफ खींचने का प्रयास नहीं किया जबरदस्ती। लेकिन आज इन रावण की वंशजों का ये स्थिति हो गई। इस प्रकार से सनातन का अपमान करना, Ram जन्मभूमि की निमंत्रण मिलने के बाद यह कह देना कि हम नहीं आ सकते, ये बीजेपी का इवेंट है, इस प्रकार से सनातन को अपमानित करने का कार्य किया है। सनातनी हिंदू जनमानस कभी इसको माफ नहीं कर सकते।
महाराज जी, बाईस तारीख कुछ ही दिन शेष रह गए हैं, मुख्यमंत्री जी आज आ रहे हैं, क्या कहेंगे?
आ, पहले तो माननीय मुख्यमंत्री जी को ढेर सारा धन्यवाद। लगातार मुख्यमंत्री जी का जो प्रयास है कि Ram जन्मभूमि मंदिर भव्य दिव्य नव एवं अयोध्या कैसे खूबसूरत लगे, देश और दुनिया से जो लोग आवें उनको आने के बाद ये अभिभूति हो कि यही रामकालीन त्रेतायुगीन अयोध्या है। इस पर्पज से पुनः आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का अयोध्या दौरा, अभी चार दिन पहले अयोध्या दौरा, इससे पहले पाँच दिन पहले अयोध्या दौरा, अयोध्या दौरा Ram द्वारे तुम रखवारे होतना गया बिन पैसा रे सिद्धपीठ अयोध्या हनुमानगढ़ी हनुमान जी महाराज को पहले प्रार्थना करते हैं, उसके बाद Ram जन्मभूमि, उसके बाद समीक्षा कार्य, उसके बाद जहाँ जहाँ कार्यक्रम निर्धारित है उस जगह का अवलोकन, उस जगह पर देखना क्या और अच्छा किया जा सकता है, क्या काम हुआ है, अगर उसमें कोई त्रुटि है उसका पुनर् उसको सुधार, तो मुख्यमंत्री जी को साधुवाद।
महाराज, किस तरीके से दर्शन पूजन को आप कराएंगे?
आज उनको रिसीव करने के बाद वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ हनुमान जी महाराज का दर्शन पूजन करा के और दो बैठा जाएगा थोड़ा देर, क्या योजना, क्या रचना है, क्या उनका आदेश है, क्या उनका निवेदन है, उसको अच्छा सा पालन करते हुए अयोध्या को राममय, सनातनमय, संस्कृतिमय करने की योजना रहेगी।
महाराज जी, मॉरिशस सरकार ने अपने यहाँ दो दिन की Ram मंदिर प्राण प्रतिष्ठा को देखते हुए दो घंटे के लिए छुट्टी की घोषणा की है, क्या कहना है?
पहले तो मैं आभार व्यक्त करता हूं मॉरिशस सरकार का कि मॉरिशस सरकार ने श्री Ram जन्मभूमि भव्य दिव्य मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के लिए दो दिनों के लिए सरकारी छुट्टी अपने यहाँ के सभी सरकारी संस्थान और वहाँ के लोगों और संस्थान में किया है। गर्व की बात है, उन लोगों के मुंह पे करारा तमाचा है जो भारत में रहते हुए भी, निमंत्रण मिलते हुए भी हम नहीं आएंगे ऐसे शब्दों का प्रयोग करने वाले आज आप देख लो, भारत में नहीं विदेश में इस प्रकार से वहां के राष्ट्राध्यक्ष कर रहे हैं और आप भारत के नागरिक हो, सनातन संस्कृति को मानने वाले हो और आपके मन में ऐसी ओछी विचार, तो मैं आभार व्यक्त करता हूं महाराष्ट्र सरकार का और धन्यवाद देता हूं सिद्धपीठ अयोध्या हनुमानगढ़ी हनुमान जी महाराज के तरफ से।
हाँ। महाराज जी, इंदिरा और संजय गांधी की मृत्यु गोहत्या से श्राप के कारण हुई है। बाबरी मस्जिद की तरह भटकल मस्जिद का विनाश निश्चित है। यह अनंत कुमार हेगड़े का निर्णय नहीं बल्कि हिंदू समाज का निर्णय है, क्या कहना है?
देखिए, अनंत कुमार जी ने हिंदू जनमानस की जो पीड़ा है उसी पीड़ा को बताया है। स्वाभाविक है, जिस प्रकार से डेमोक्रेसी में, लोकतांत्रिक व्यवस्था में जहां पर संविधान ही हमको अधिकार देता है फंडामेंटल राइट का, और फंडामेंटल राइट में हर व्यक्ति को, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो ईसाई हो, अगर वो मुस्लिम भी है तो राष्ट्र विरोधी तक कार्य करता है, फिर भी भारत के व्यक्ति उसको गले लगाता है। चाहे कितनों धर्म विरोधी का कार्य करता है, फिर भी सनातनी उनको सामने अगल बगल बैठाते हैं। उन्होंने सही कहा कि गौ हत्या करने वाले का गौ के श्राप के ही कारण, संतों के ऊपर गोली चलाने के ही कारण मृत्यु हुई है। मृत्यु तो अटल है, उसको कोई रोक नहीं सकता, लेकिन जिस प्रकार से सनातन विरोधी, सनातन संस्कृति विरोधी, हिंदू विरोधी सदैव मानसिकता रहती है, इससे आहत होकर हिंदू जनमानस ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।